स्वामी वीवेका नांद जी की पुस्तक भक्ती जोग का ग्यार्मा अध्याय पराभक्ती त्याग अब तक हमने गौणी भक्ती के बारे में चर्चा की और पिछले अध्याय में हमने भक्ती के साधन विशे पर चर्चा की पर अब हम पराभक्ती का विवेचन करेंगे इस पराभक्ती के अभ्यास में लगने के लिए एक विशेश साधन की बात बतलानी है सब प्रकार की साधनाओं का उदेश्य है आतम शुद्धी, नाम जप, कर्म कांड, प्रतीक, प्रतिमा, आदी केवल आतम शुद्धी के लिए है पर शुद्धी की इन सब साधनाओं में त्याग ही सबसे श्रेष्ट है इसके बिना कोई भी पराभक्ती के क्षेतर में प्रवेश नहीं कर सकता त्याग की बात सुनते ही बहुत से लोग डर जाते हैं पर इसके बिना किसी प्रिकार की अध्यात्मिक उन्नती संभव नहीं सभी प्रिकार के योग में जैत्याग आवश्यक है जैत्याग ही सारी अध्यात्मिक्ता का प्रथम सोपान है उसका सार है यही बास्त्रिक धर्म है जब मानवात्मा संसार की समस्त वस्तुगों को दूर फैंक गंभीर तत्वों के अनुसंधान में लग जाती है जब मैं समझ लेती है कि मैं देह रूप जड में बद्ध होकर स्वयम जड हुई जा रही हूँ और क्रमशा अर्थात लगा बिनाश की तरफ ही बढ़ रही हूँ और ऐसा समझ कर जब मैं जड पदार्थ से अपना मूँ मोड लेती है तभी त्याग आरंब होता है तभी वास्त्विक अध्यात्मिक्ता की नीव पड़ती है कर्म जो की सारे कर्म फलों का त्याग करता है जो कुश कर्म करता है उसके फल में बै आसकत नहीं होता बै एहिक अथ्वा परलोकिक किसी परिकार के फल उपभोग की परवा नहीं करता राज जोगी जानता है कि सारी प्रकृती का लक्ष आत्मा को भिन भिन परिकार के सुख दुख आत्मक अनुभव प्राप्त कराना है जिसके फल सरूप आत्मा ज जान ले कि बै प्रकृति से नित्य प्रिथिक और स्वतंतर हैं। मानव आत्मा को जै भली भांती जान लेना होगा कि बै नित्य आत्म स्वरूप हैं और भूतों के साथ उसका संजोग केवल सामई कहें और क्षनिक हैं। राज जोगी प्रकृति के अपने नाना विध सुख दुख के अनुभवों से बैराग्य की शिक्षा पाता है। ज्यान जोगी का बैराग्य सबसे कठन हैं। कि अरव से ही उसे जै जानलेना पड़ता है कि जै ठोस दिखने वाली प्रकृति निरी मिध्या है। उसे जै समय लेना पड़ता है कि प्रकृति में जो कुछ शक्ती का विकास दिखता है बैश सब आत्मा की ही शक्ती है। प्रकृती की नहीं। उसे आराम से ही जान लेना पड़ता है कि सारा ज्ञान और अनुभव आत्मा में ही है। प्रकृती में नहीं। और इसलिए उसे केवल बिचार जन्य धारणा के बल से एक दम प्रकृती के सारे बंधरों को छिन भिन कर डालना पड़ता है। प्रकृती और प्राकृतिक पदार्थों की ओर बैदेखता तक नहीं। वे सब उर्ते द्रिश्यों के समान उसके सामने से लुप्त हो जाते हैं। बैस्वयम के वल्यपाद में आवस्थित होने का परजतन करता है। सब प्रकार के बैराग्यों में भक्ती जोगी का बैराग्य सबसे स्वभाविक है। उसमें ना कोई कठोरता है, ना कुछ छोड़ना पड़ता है, ना हमें अपने आप से कोई वस्तु छोड़नी पड़ती है और ना बलपूरवक किसी वस्तु से हमें अपने आपको अलागी करना पड़ता है। भक्त का त्याग तो अत्यांत सहज और स्वाभाविक होता है। इस प्रिकार का त्याग बहुत कुछ बिकृत रूप में हम प्रती दिन अपने चारों और देखते हैं। और दारन आर्थ एक मनुश्य एक इस्त्री से प्रेम करता है। कुछ समय बाद बै दूसरी इस्त्री से प्रेम करने लगता है। और पहली इस्त्री को छोड़ देता है। बै पहली इस्त्री धीरे धीरे उसके मन से पूर्ण तया चली जाती है। और उस मनुश्य को उसकी जा मनुष्य से प्रेम करने लगती है और पहला आदमी उसके मन से सहज ही उतर जाता है किसी ब्यक्ति को अपने शहर से प्यार होता है फिर वे अपने देश को प्यार करने लगता है और तब उसका अपने उस छोटे से शहर के प्रती उतकट प्रेम धीरे-धीरे स्वाभाविक फिर जब बेही मनुष्य सारे संसार को प्यार करने लगता है तब उसका स्वादेश अनुराग अपने देश के प्रती प्रवल और उनमत प्रेम धीरे धीरे चला जाता है। इससे उसे कोई कष्ट नहीं होता। जै भाव दूर करने के लिए उसे किसी प्रिकार की जोर जवरदस्ती नहीं करनी पड़ती। एक अशिक्षित अर्थात कम पड़ा लिखा मनुष्य इंद्रिय सुखों में उनमत रहता है। जैसे जैसे बैशिक्षित होता जाता है बैसे बैसे ज्ञान चर्चा में उसे अधिक सुख मिलने लगता है। और उसके विशे भोग भी धीरे धीरे कम होते जाते हैं। एक कुत्ता अथवा भेडिया जितनी रूची से अपना भोजन करता है उतना आनंद किसी मनुष्य को अपने भोजन में नहीं आता। परंतु जो अनन्द मुनुष्य को बुद्धी और बौधिक कार्यों से प्राप्त होता है उसका अनुभव एक कुत्ता कभी नहीं कर सकता पहले पहल इंद्रियों से सुख होता है प्रंतु जों जों प्राणी उच्चतर अवस्थाओं को प्राप्त होता जाता है तियों तियों इंद्रिय जन्य सुखों में उसकी आसकती कम होती जाती है मान समाज में भी देखा जाता है कि मनुष्य की प्रवित्ती जितनी पशुवत होती है बै उतनी ही तीबरता से इंद्रियों में सुख का अनुभव करता है पर बै जितना ही शिक्षित और उच अवस्था को प्राप्त होता जाता है उतना ही उसे बुद्धी सम्मंधी तथा इसी प्रिकार की अन्य सुक्षमतर बातों में आनन्द मिलने लगता है। इसी तरह जब मनुष्य बुद्धी और मनो बृत्ती के भी अतीत हो जाता है और अध्यात्मिक्ता तथा ईश्वर अनुभूती के क्षेतर में भी चरता है तो उसे बहां ऐसा आपूर्व आनन्द प्राफ्थ होता है कि उसकी तुलना में सारा इंद्रिय जन्य सुख जहां त चंद्रमा चारों और अपनी शुब्र उज्वल किरने भी खेरता है तो तारे धुंदले पड़ जाते हैं प्रंतु सूर्य के प्रकट होने से चंद्रमा स्वयम ही निश्प्रद हो जाता है भक्ती के लिए जिस बैराग्य की आवश्यक्ता होती है उसके प्राप्त करने के लिए किसी का नाश करने की आवश्यक्ता नहीं होती बैराग्य तो स्वभावता ही आ जाता है जैसे बढ़ते हुए तेज प्रकाश के सामने मंद प्रकाश धीरे धीरे स्वयम ही धुंदला होता जाता है और अंत में बिल्कुल बिलीन हो जाता है उसी परिकार इंद्रिय ज सुख इश्वर प्रेम के समक्ष आप ही आप धीरे धीरे धुंदले होकर अंत में निश्प्रव हो जाते हैं। यही इश्वर प्रेम क्रमशा बरते हुए एक ऐसा रूपधार्ण कर लेता हैं जिसे पराभक्ती कहते हैं। तब तो इस प्रेमिक पुरिश के लिए अनुष्ठान की और अवश्चिक्ता नहीं रह जाती। शास्त्रों का कोई प्रजोजन नहीं रह जाता। प्रतिमा, मंदिर, गिर्जे, बेभिन धर्म संपरदाय, देश, राष्टर जे सब छोटे-छोटे सीमत भाव और बंधन अप आप ही चले जाते हैं, तब संसार में ऐसी कोई भी वर्स्तू नहीं बची रहती जो उसको बांध सके, जो उसकी स्वाधीनता को नश्ट कर सके। जिस प्रिकार किसी चुम्बक की चटान के पास एक जहाज के आजाने से उस जहाज की सारी कीलें तथा लोहे की छड़ें खी पीच कर निकल आती हैं और जहाज के तखते आदी खुल कर पानी में तैरने लगते हैं, उसी प्रिकार प्रभु की क्रिपा से आत्मा के सारे बंधन दूर हो जाते हैं और बैमुक्त हो जाती हैं। अत एव भक्ति लाव के उपाय स्वरूप इस बैराग्य साधर में ना तो भाव का दमन करना नहीं पड़ता। प्रत्युत बैतों सब भावों को प्रवल करके भगवान की ओर लगा देता हैं।